नमस्कार दोस्तों, यूनियर क्लासेज में आपका स्वागत है। देखो आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ जो Jet 2020 सुपरवाइजर और ICAR के लिए इम्पोर्टेंट है। तो देखो अपन बात करें पहले क्वेश्चन की, तो देखो धान्य फसलों में सर्वाधिक खनिज लवण कौन सी फसल में पाए जाते हैं? तो धान्य मतलब खाद्यान्न फसलों की बात हो रही है, तो खाद्यान्न फसलों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है खनिज लवण बाजरे के अंदर। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर दो की, तो बाजरे की बीज दर है, तो बाजरे की बीज दर पूछ रहा है, तो बाजरे की बीज दर है चार से पाँच के जी प्रति हेक्टेयर। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें अपन, तो पूसा मोती किस्म है, तो पूसा मोती किसकी किस्म है? तो पूसा मोती किस्म है देखो बाजरे की, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार की बात करें तो बाजरे के बीजों को कितनी गहराई तक बोते हैं? तो बाजरे के बीजों को बोते हैं अपन दो से तीन सेंटीमीटर गहरे, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन बात करिए पाँच की, तो बाजरे की प्रमुख व्याधि है, तो बाजरे में देखो एक तो अर्गट रोग या चेपा रोग भी लगता है, हरित बाली रोग भी लगता है और कंडिया स्मट रोग भी लगता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः की बात करें, शहद जैसा चिपचिपा पदार्थ लगता है, तो शहद जैसा चिपचिपा पदार्थ लगता है किसमें? हरित बाल सॉरी अरगट या चेपा रोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात की बात करें, डाउनी मिल्ड्यू का कारक है, तो रोग कारक पूछ रहा है डाउनी मिल्ड्यू, हरित वाली रोग का रोग कारक पूछ रहा है, बाजरे की है प्रमुख व्याधि, तो इस ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर आठ की, तो बाजरे की फसल में प्रमुख खरपतवारनाशी काम में लेते हैं, तो बाजरे में प्रमुख खरपतवारनाशी ऑप्शन नंबर सी एट्राजिन काम में लिया जाता है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर आठ सॉरी नौ की, तो जॉनसन घास किस खरपतवार का नाम है? तो जॉनसन घास है वो किसका है? बरू का वैज्ञानिक नाम है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें अपन, कौन से रोग में बाजरे की बाली पत्तीनुमा संरचनाओं में बदल जाती है? तो कौन से रोग में बदल जाती है? देखो पत्तीनुमा मरित हरित वाली रोग, हरित वाली रोग को दूस, दूसरे नाम से जानते हैं डाउनी मिल्ड्यू रोग के। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर ग्यारह, डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर किस्म है, किसकी है? डब्ल्यू सी सी पिचहत्तर वह है बाजरे की किस्म है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें तो बाजरे का प्रमुख कीट है, तो बाजरे का प्रमुख कीट है, तो देखो एक तो टिड्डा भी लगता है बाजरे में, सफ़ेद लट भी लगती है, कातरा भी लगती है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर अपन तेरह की, तो ज्वार की बीज दर है, तो ज्वार में बीज दर काम में लिखते हैं प्रति हेक्टेयर नौ से बारह के जी प्रति हेक्टेयर, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
question number चौदह की बात करें तो कौन सी फसल अनाजों की रानी कहलाती है? तो अनाजों का राजा तो होता है गेहूं और अनाजों की रानी होती है वो कौन सी होती है? मक्का। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कौन सी फसल कैमल क्रॉप कहलाती है? तो कौन सी फसल कहलाती है? कैमल क्रॉप ज्वार कहलाती है। क्यों कहलाती है? देखो क्योंकि इसमें पानी की आवश्यकता क्या होगी? कम होगी। यह सूखा सहनशील पौधा होता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? कैमल क्रॉप फसल कहते हैं। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सोलह, तो क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें तो धान्य फसलों में सर्वाधिक उत्पादकता है। तो धान्य फसलों में पूछ रहा था उत्पादकता किसकी है? मक्का की। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर सत्रह, तो सत्रह देखो मक्का का उत्पत्ति स्थल है। तो मक्का का उत्पत्ति स्थल कहाँ पर है? मैक्सिको अमेरिका में है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, तो ज्वार का प्रमुख कीट है। तो ज्वार का प्रमुख कीट है एक तो तना मक्खी और एक हो गया तना छेदक। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, बी और सी दोनों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखो, ज्वार का कौन सा कीट है जो केवल बुआई के एक महीने तक प्रभावित करता है, फसल को प्रभावित करता है एक महीने तक, तो कौन सा है इसका कीट? तो देखो इसके कीट की बात करिए अपन तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में ऑप्शन हो जाएगा ए, तना मक्खी है जो एक महीने तक प्रभावित करती है फसल को। आगे देखो क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, ओपेक टू जीन किस किस्म से संबंधित है? तो ओपेक टू है वो मक्का की किस्म है, तो किससे हो गई? मक्का से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, मक्का है, मक्का एक लिंगी पौधा है या द्विलिंगी? तो मक्का कौन सा पौधा है? द्विलिंगी पौधा है, दोनों लिंग पाए जाते हैं एक ही पौधे पर। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर बाईस की, माही धवन किस्म है, तो माही धवन किस्म वो किसकी है? मक्का की किस्म है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निम्न में से मक्का की किस्म है, तो मक्का की किस्म पूछ रहा है, तो निम्न में से देखो तरुण भी मक्का की किस्म है, नवजोत भी मक्का की, माही कंचन भी, तो उपयोग सभी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर चौबीस, तो क्वेश्चन नंबर चौबीस है ज्वार की तना मक्खी का नियंत्रण पूछ रहा है। ज्वार की तना मक्खी शूट फ्लाई का नियंत्रण पूछ रहा है, तो शूट फ्लाई का नियंत्रण करते हैं किससे? एक तो अगेती बुआई करके भी किया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी अधिक बीज दर उपयोग करके भी किया जाता है, कार्बोफ्यूरन थ्री जी का प्रयोग करके भी, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पच्चीस, तो मक्का में सबसे पहले कौन से पुष्प आते हैं? तो मक्का में मैंने पढ़ाया था तब बताया था मक्का में कौन से पुष्प आते हैं। सबसे पहले टेसल मतलब नर पुष्प पहले आएंगे और मादा पुष्प बाद में आएंगे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात करें, भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सी मक्का उगाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में पूछ रहा है तो कौन सी? जियामेज यूरेटा, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की बात करें, मेवाड़ क्षेत्र में कौन सी मक्का सेक कर खाने में खाने हेतु उगाई जाती है? मतलब मीठी पूछ रहा है तो मेवाड़ में पूछ रहा है तो मेवाड़ में देखो ऑप्शन नंबर इसमें सही हो जाएगा सी, सी मतलब Zea mays indurata, option number C, sorry everta हो गया इसका। मीठी की इसमें पूछ रहा है तो मीठी तो होती है सेकेरेटा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसमें, डी सत्ताईसवें में डी हो जाएगा। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तो देखो पॉपकॉर्न कॉर्न फ्लेक्स बनाने हेतु किसका उपयोग किया जाता है? तो पॉपकॉर्न और कॉर्न बनाने के लिए उपयोग किया जाता है किसका? इसमें किया जाता है इंडेरेटा का, जियामेज इंडेरेटा, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर उनतीस, तो देखो मक्का की फसल का प्रमुख कीट है, तो मक्का की फसल का प्रमुख कीट पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, तना छेदक। क्वेश्चन नंबर तीस की बात करें अपन तो ज्वार में विषैला तत्व एस सी एन धुरिन की मात्रा कौन सी अवस्था पर अधिक होती है? तो कौन सी अवस्था पर अधिक होती है? तो देखो ऑप्शन नंबर बी घुटने अवस्था, मतलब छोटी अवस्था होती है ना, कच्ची अवस्था, उसमें क्या होती है एस सी एन की मात्रा अधिक होती है, जिसे पशुओं को खिलाने पर क्या हो जाएगा, पशुओं की मृत्यु हो, हो जाती है। तो कौन सी तत्व के कारण? एस सी एन के कारण, हाइड्रोसाइनिक अम्ल के कारण मृत्यु हो जाती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस की बात करिए तो खरीफ की फसलों का प्रमुख कीट है, तो खरीफ की फसलों का प्रमुख कीट पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर डी सारे हो जाएंगे, इसमें सफ़ेद लट भी आती है, कातरा भी आती है और टिड्डा, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस की बात करें तो मक्का में प्रथम सिंचाई कब करते हैं? तो प्रथम सिंचाई पूछ रहा है तो मक्का में प्रथम सिंचाई करते हैं वो कब? टेसल आते समय। टेसल मतलब नरपुष्प आते समय पहली सिंचाई की जाती है और दूसरी सिंचाई मादा पुष्प आते समय। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की बात करें तो मक्का की फसल का खरपतवार नाशी पूछ रहा है, खरपतवार को नाश करने वाला, तो खरपतवार नाशी हो गया। इसमें एक तो एट्राजिन भी काम में लेते हैं और एक सीमाजिन भी काम में लेते हैं। तो एट्राजिन और सीमाजिन दोनों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसमें सही। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर चौंतीस तो मक्का का सफ़ेद कलिका रोग होता है। तो मक्का का सफ़ेद कलिका रोग होता है वो किसकी कमी के कारण होता है? जिंक की कमी के कारण होता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आगे बात करें अनाजों का राजा कौन सी धान्य फसल को कहते हैं? तो अनाजों का राजा मैंने अभी बताया था किसको कहते हैं? गेहूं को कहते हैं। और रानी किसको कहते हैं? मक्का को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस की बात करें, भारत में गेहूं की सर्वाधिक उत्पादकता कौन सी में है? तो उत्पादकता की बात करें तो किसमें है? पंजाब की। सबसे ज़्यादा उत्पादकता होता है किसमें? पंजाब में। उत्पादन की बात करें तो उत्पादन होता है यूपी में, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर सैंतीस की बात करें तो गेहूं का पुष्पक्रम कहलाता है। तो पुष्कर पुष्पक्रम पूछ रहा है तो पुष्पक्रम कहलाता है कौन सा? स्पाइक। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करें गेहूं की प्रोटीन कहलाती है तो गेहूं में प्रोटीन को कहते हैं ग्लूटीन। क्या कहते हैं? ग्लूटीन। क्वेश्चन नंबर उनचालीस की बात करें तो देखो भारत में गेहूं की कौन सी प्रजाति सर्वाधिक क्षेत्रफल पर उगाई जाती है? तो सर्वाधिक क्षेत्रफल में गेहूं की प्रजाति पूछ रहा है तो गेहूं की प्रजाति उगाई जाती है सबसे ज़्यादा ट्रिटिकम एस्टिवम। क्वेश्चन नंबर चालीस की बात करें तो देखो भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में उगाया जाने वाला गेहूं, तो उगाया जाने वाला गेहूं पूछ रहा है तो कौन सा उगाया जाता है भारत में? द्विगुणित उगाया जाता है या चतुर्गुणित, पंचगुणित या षटगुणित। तो सबसे ज़्यादा उगाया जाता है भारत में षटगुणित और इससे ही रोटी वगैरह बनाई जाती है, खाने में काम में लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस की बात करें, निम्न में से डबल जीन डवार्फ गेहूं की किस्म है? तो डबल जीन पूछ रहा है तो डबल जीन डवार्फ की है उपयुक्त सभी आ जाएगी। एक तो कल्याण सोना भी है, सोनारा चौंसठ भी और अर्जुन एच डी दो हज़ार नौ। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर बयालीस की, निम्न में से सिंगल जीन डवार्फ बोनी किस्म है? तो सिंगल जीन डवार्फ किस्म पूछ रहा है तो सिंगल जीन देखो ऑप्शन नंबर ए सोनालिका है, ठीक है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, गेहूं में रोली रोग के उपचार हेतु बीजों को उपचारित करते हैं। तो गेहूं में रोली रोग के लिए उपचारित बीजों का उपचार पूछ रहा है तो देखो गेहूं में रोली रोग के लिए काम लेते हैं वीटाविक्स का, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर चौवालीस की, तो देखो गेहूं की फसल का प्रमुख जैव उर्वरक है। तो गेहूं की फसल का खाद्यान्न फसलों का पूछ रहा है जैव उर्वरक, तो खाद्यान्न फसलों में लेते हैं एजेक्टोबैक्टर, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की बात करें तो देखो गेहूं में बीज बुआई की कौन सी विधि है जिसमें बीज हल से जुड़ी नाई ओढ़नी में डालते हैं, मतलब ओढ़नी में डालते हैं, तो कौन सी विधि है इसमें? तो विधि की अपन बात करें तो विधि हो जाएगी इसमें पोरा विधि, पोरा विधि, ऑप्शन नंबर बी।
आगे देखो क्वेश्चन नंबर छियालीस में देखो, गेहूं की फसल में बुआई के दौरान दूरी रखते हैं, तो एल इंटू पी पूछ रहा है, लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की, तो बाईस पॉइंट पाँच इंटू दस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की बात करें तो गेहूं की बोनी किस्मों की बुआई की गहराई रखते हैं, तो बोनी किस्मों की गहराई पूछ रहा है, बीजों की गहराई पूछ रहा है, तो बीजों की गहराई हो जाएगी इसमें चार से पाँच सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की बात करें अपन तो अड़तालीस में देखो गेहूं का प्रमुख खरपतवार नाशी है, तो गेहूं का प्रमुख खरपतवार नाशी है कौन सा है? एक तो टू फोर डी भी है, टू फोर डी भी है, आइसोप्रोट्यूरॉन भी है, ट्रिब्यूनिल भी है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास की बात करें अपन तो गेहूं की फसल का प्रमुख कीट है, तो प्रमुख कीट पूछ रहा है गेहूं की फसल का, तो देखो प्रमुख कीट हो जाएगा दीमक। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पचास की, तो गेहूं का कौन सा रोग है जिसमें सड़ी मछली जैसी गंध आती है? तो सड़ी मछली जैसी एक रोग होता है इसमें करनाल बंट, ऑप्शन नंबर डी, जिसमें क्या होता है करनाल बंट रोग में जो सड़ी हुई मछली होती है उसके समान गंध आती है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर इक्यावन, तो देखो गेहूं के मोल्या रोग का प्रभावी नियंत्रण, तो गेहूं के मोल्या रोग का प्रभावी नियंत्रण पूछ रहा है, तो इसमें देखो प्रभावी नियंत्रण एक ही हो जाएगा, फसल चक्कर अपनाकर, क्योंकि 20% नमक का घोल तो अपन बाजरे में लेते हैं, विटावेक्स रोग नियंत्रण के लिए हो गया, फसल चक्कर का फसल चक्र अपना कर क्या किया जाता है, इसका नियंत्रण किया जाता है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर बावन, तो देखो गेहूं का कौन सा रोग अंतः बीजोड़ रोग होता है? अंतः बीजोड़ रोग पूछ रहा है, मतलब बीज के अंदर, तो कौन सा रोग होता है? ऑप्शन नंबर सी अनावर्त कंद रोग, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर तिरपन, तो धान्य फसलों में सर्वाधिक लवणता सहनशील फसल है, तो धान्य फसलों में सबसे ज़्यादा लवणता सहनशील तो कौन सी है? जो मतलब क्षारीय मृदा को भी सहन कर सकता है। क्वेश्चन नंबर चौवन की बात करें, जो कि छिलका रहित किस्म पूछ रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छिलका रहित किस्म तो कौन सी है? डोलमा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पचपन, तो जो कि मोल्या सूत्रकृमि रोधी किस्म है, तो जो मोल्या रोग होता है उसका रोगरोधी पूछ रहा है, तो रोगरोधी किस्म हो जाएगी, एक तो आर डी तीन सौ सत्तासी भी होती है, आर डी दो हज़ार पैंतीस भी होती है, आर डी दो हज़ार बावन भी होती है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर छप्पन, तो क्वेश्चन नंबर छप्पन है, धान की फसल में नाइट्रोजन युक्त उर्वरक कौन से क्षेत्र में डालते हैं? तो नाइट्रोजन युक्त उर्वरक पूछ रहा है, तो देखो उर्वरक नाइट्रोजन युक्त हो गया इसमें ऑप्शन नंबर बी अपचयित क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखो सत्तावन की बात करें तो धान के पुष्प क्रम को कहते हैं, तो धान के पुष्प क्रम को कहते हैं पेनिकल, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन की बात करें तो भारत में धान्य फसलों में सर्वाधिक क्षेत्र एवं उत्पादन कौन सी फसल का है? तो धान्य फसलों में क्षेत्रफल एवं उत्पादन पूछ रहा है, तो क्षेत्रफल एवं उत्पादन हो गया कौन सी फसलों में? ऑप्शन नंबर बी बाज सॉरी चावल का, धान का। आगे देखो क्वेश्चन नंबर उनसठ, तो धान के दानों में प्रोटीन प्रतिशतता, तो धान में कितनी प्रोटीन पाई जाती है? तो धान में प्रोटीन पाई जाती है छः से सात प्रतिशत प्रोटीन। क्वेश्चन नंबर साठ की बात करें तो धान में अस ऋतु में बुआई कब करते हैं? तो धान में अस ऋतु में बुआई कब करते हैं? देखो अपन बात करें धान में अस अस की बुआई करते हैं अप्रैल से मई में, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ इकसठ की बात करें तो प्रथम भारतीय उच्च उपज वाली किस्म थी, तो धान की किस्म पूछ रहा है सबसे ज़्यादा, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगी। सबसे ज़्यादा भारत में पूछी तो जया और विश्व में पूछे तो टी एन फर्स्ट, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ की बात करिए तो पडलिंग कौन सी फसल से संबंधित है? पडलिंग करते हैं किसमें? तो पडलिंग करते हैं धान के अंदर, तो ऑप्शन नंबर देखो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर तिरसठ की बात करें अपन तो तिरसठ होता है बुशनिंग क्रिया कौन सी फसल से संबंधित है? तो बुशनिंग क्रिया करते हो किसमें करते हैं? धान में करते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर चौंसठ की, तो धान में अंकुरण बाद कौन सा खरपतवारनाशी काम में लेते हैं? तो अंकुरण के बाद में काम में लेते हैं किसका? प्रोपेनिल या स्टाम्प एफ चौंतीस, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ की बात करिए तो धान में अंकुरण से पूर्व खरपतवारनाशी लेते हैं, तो अंकुरण से पूर्व पूछ रहा है, अंकुरण के बाद तो प्रोपेनिल या स्टाम्प एफ चौंतीस लेते हैं, लेकिन अंकुरण से पूर्व पूछ रहे हैं तो अंकुरण से पूर्व देखो एक तो ब्यूटाक्लोर भी काम लेते हैं, एनिलफोस भी लेते हैं और बेंथियोकार, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ की बात करिए परंतु धान का गंदी बग कीट कब लगता है? तो धान में गंदी बग कीट लगता है वो कब है? दानों में दूध बनते समय, मतलब दानों की कच्ची अवस्था में कौन सा कीट लग जाएगा? गंदी बग कीट लग जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सड़सठ, तो धान का सबसे प्रमुख कीट है, तो धान का सबसे प्रमुख कीट हो गया कौन सा? ए, तो धान का पीला तना छेदक कीट प्रमुख कीट है। इसके बाद में अड़सठ नंबर क्वेश्चन नंबर की बात करिए तो धान का पत्ती धब्बा रोग का रोग कारक, तो पत्ती धब्बा रोग का रोग कारक है हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर की बात करें तो धान का वायरस जनित रोग है, तो वायरस जनित रोग पूछ रहा है तो धान का कौन सा है? ए और बी दोनों, ग्रासी स्टंट भी है और टुंगरो रोग भी, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात करें, टुंगरो रोग का वाहक है तो कौन फैलाता है ये पूछ रहा है, तो वाहक हो गया इसका धान का हरा फुदका, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। तो अगर इसकी वानस्पतिक नाम सॉरी जूलॉजिकल नाम की बात करें तो निफोटेटिक्स वर्सेंस होता है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, तो धान का कौन सा कीट है जो पौधों की पत्तियों या तने पर केज बनाकर लटके रहते हैं? तो केज बनाकर कौन सा लटका रहता है? Option number B Nemophila depientis, option number B सही हो जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर बहत्तर की, धान्य फसलों में भंडारण कितनी नमी पर करते हैं? तो धान्य फसलों में पूछ रहा है तो धान्य फसलों में करते हैं दस से बारह प्रतिशत नमी पर भंडारण किया जाता है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, धान्य फसलों के भंडारण में कौन से रसायन की टिक्कियाँ काम में लेते हैं, मतलब गोलियाँ काम में लेते हैं? तो एक तो जिंक फॉस्फाइड का भी लेते हैं और एक एल्यूमिनियम फॉस्फाइड, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा, सॉरी जिंक फॉस्फाइड नहीं लेते हैं इसमें काम में, जिंक फॉस्फाइड नहीं लेते हैं, इसमें लेते हैं सेलफोस, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसमें सही, बी और सी दोनों। आगे बात करें अपन, पारबॉइलिंग एवं मिलिंग क्रिया किस फसल से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, देखो तो कौन सी फसल से संबंधित है? ऑप्शन नंबर सी धान से संबंधित है। आगे बात करें अपन क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, तो देखो ट्रांसजेनिक धान क्या है? तो ट्रांसजेनिक धान होता है वो कौन सा है? विटामिन ए से धनी धान, मतलब सबसे ज़्यादा विटामिन ए पाई जाती है इसमें। तो ये आपके पिचहत्तर क्वेश्चन पूरे हो गए। धन्यवाद दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।